यूपे पुलिस में सिपाही भरती पेपर लीग मामले में एहम मुल्जिम अरुन कुमार सिंग ने सरेंडर कर दिया है पेपर लीग मामले में पूरे सूबे में 178 F.I.R. जबकि 396 लोगों के गिरफतारी हो चुकी है और अब अरुन कुमार के सरेंडर को भी बड़ी कामियावी के तौर पर देखा जा रहा है मुल्जिम अरुन कुमार के सरेंडर के बाद UPSTF ने उसे मंचनपूर को तवाली पुलिस को सौब दिया UPSTF ने जिन मुल्जिमीन को गिरफतार किया था उन्होंने पुलिस के सामने के चौकाने वाले खुलासे किये है पेपर लीग गैंग के स्टेट लेवल पर एक्टिव है और ये पूरी साधिश को कोड नंबर और आइपोन के सरीय इंजाम दे रहे थी जिसमें से 396 लोगों की गिरफतारी पहले ही की जा चुकी थी पुलिस अब गैंग के बाकी लोगों की गिरफतारी में जुटी है वही उन जगाहों पर जाने की तैयारी में है जहां जहां इन्होंने परचे दिये बताते कि गुदिश्टा महीने में ही यूपी में बड़े लेवल पर यूपी पुले सिपाही भरती के लिए इम्तिहान मुनाकित किया गया था जिसके बाद अप्लिकेंट ने पेपर लीक का इल्जाम लगाया था केंडिडेट्स की नाराज़गी को देखते हुए यूगी सरकार ने इस इम्तिहान को रद करते हुए छे महीने के भीतर एक बार फिर से एक्जाम कराने का होकम दिया था साथ ही इस एम्योगी ने साफ कर दिया था कि पेपर लेक मामले के खुसरवारों को बक्षा नहीं जाएगा विरोर पॉर्ट सलाम ठीविए